जय हिंद साथियों, welcome to Paramount Royal Academy. तो जिस वीडियो का आप लोगों को इंतजार था वो वीडियो आपके पास इसमें पहुंच चुका है। इस वीडियो में हम पर्टिकुलरली बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा के safe score के बारे में, क्योंकि देखिए दोस्तों तीन जुलाई को आपकी लिखित परीक्षा हुई है और बहुत सारे लोग ये बार बार क्वेश्चन पूछ रहे थे कि सर हिमाचल प्रदेश पुलिस में सिलेक्शन के लिए आखिर कितना यहाँ पर safe score हो सकता है। साथ ही साथ वीडियो में हम बात करेंगे उन अभ्यर्थियों की भी जिनका स्कोर यहाँ पर एवरेज 45 के आसपास घूम रहा है, तो क्या उनके कितने प्रतिशत चांसेस है यहाँ पर सिलेक्शन के लिए। तो वीडियो में आप बिल्कुल अंत तक बने रहें। साथ ही साथ फर्स्ट टाइम यदि आप चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जितने अपडेट हैं वो आपको समय पर मिलते रहें। तो देखिए दोस्तों, safe score को जाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर यह जानना होगा कि आखिर कितने अभ्यर्थी यहाँ पर पुलिस परीक्षा में बैठे थे। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से पचहत्तर हज़ार आठ सौ तीन अभ्यर्थियों को यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी किए गए थे और ये डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर ये लिस्ट है कि कहाँ कितने अभ्यर्थी थे और यहाँ पर कैंडिडेट एब्सेंट भी पाए गए हैं। तो कुल मिला के अगर हम हिमाचल की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं छः हज़ार दो सौ चौवन अभ्यर्थियों ने नहीं लिया भाग, यानी कि 6254 कैंडिडेट यहाँ पर जो है एब्सेंट पाए गए, ठीक है। और उनको अगर हम हटा दें तो केवल यहाँ पर 69,427 जो कैंडिडेट्स थे उन्होंने यहाँ पर लिखित परीक्षा दी। इसके बाद दोस्तों यदि हम हिमाचल प्रदेश पुलिस के पास का क्राइटेरिया बताएं कि आप कब पास हो पाएंगे, तो यहाँ पर आप देखें तो एससी और एसटी के लिए यहाँ पर 40 प्रतिशत यानी कि 80 का अगर हम 40 प्रतिशत निकालें तो 32 नंबर लेना ज़रूरी है कम से कम, ठीक है। और जनरल कैटेगरी यानी कि 50 परसेंट यानी कि 80 में से आपको 40 नंबर यहाँ पर लेना जरूरी है यदि आप अन्य कैटेगरी से हैं एससी और एसटी के अलावा, ठीक है। तो ये तो हो गया पास क्राइटेरिया की बात कि अगर ये मार्क्स आप ले पाएंगे तभी आप डॉक्यूमेंटेशन के लिए यहाँ पर एलिजिबल होंगे। और आप यहाँ पर जानते हैं कट ऑफ का इस बार कोई सवाल नहीं है क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पर सबकी होने वाली है। तो अभी हम safe score को जानेंगे, उसके लिए आपको चलना होगा मेरे साथ जो हमारा यूट्यूब का जो ऑफिशियल चैनल है, ठीक है, उसके होम पेज पे। तो इस तरीके का आप देखेंगे तो पैरामाउंट रॉयल अकेडमी का ये ऑफिशियल होम पेज है। इसके बाद आपको यहाँ पर जाना होगा कम्युनिटी टैब पे, ठीक है। जैसे ही आप कम्युनिटी पे यहाँ पर टैब करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर हमने कुछ पोल यहाँ पर लगा के रखे हैं, आप देख सकते हैं। जो यहाँ पर हमारा पहला पोल जो हमने डाला था रिगार्डिंग टेस्ट, वो डाला था एक दिन पहले, यानी कि पिछले कल डाला था। टाइटल इसमें आप देख सकते हैं, हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती की लिखित परीक्षा में तीन जुलाई 2022 को जो आयोजित हुई उसमें आपका जो अप्रॉक्सीमेट जो स्कोर है वो कितना बन रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप नीचे देखें, ठीक है, तो तकरीबन यहाँ पर बत्तीस सौ अभ्यर्थियों ने अब तक यहाँ पर अपना वोट डाल दिया है और उनके अनुसार यदि हम देखें तो सबसे पहले वाला जो हमारा कॉलम है जो सबसे नीचे यहाँ पर है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। पहले पास थे और इस बार फेल थे, यानी कि 32 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनका ये कहना है कि वो पिछली पुलिस भर्ती परीक्षा में तो पास हो गए थे लेकिन इस बार वो यहाँ पर फेल हो जाएंगे। और आप जानते हैं कि लास्ट टाइम जब रिजल्ट आया था तो राउंड अबाउट फिफ्टी कैंडिडेट यहाँ पर फेल हमारे हुए थे। और इस बार इस आंकड़े को देखकर मुझे ये लग रहा है कि कम से कम यहाँ पर 53,000 के आसपास कैंडिडेट ऐसे होंगे जो फेल हो जाएंगे। बात सच्ची है मगर कड़वी है दोस्तों। यहाँ पर देखिए पिछली बार जो कैंडिडेट फेल हुए जिनके नंबर 20 थे, 30 थे, 32 थे, तो वो इस टेस्ट में कभी भी 40-45 नंबर नहीं ले पाएंगे जिस लेवल का ये पेपर था, ठीक है, क्योंकि टाइम बहुत कम था, पेपर थोड़ा आपका लेंथी था, आप सभी जानते हैं। तो तकरीबन ये मेरा आइडिया है कि 53,000 के आसपास कैंडिडेट यहाँ पर फेल हो जाएंगे। और लास्ट टाइम 26,000 के आसपास लोगों का डॉक्यूमेंटेशन के लिए यहाँ पर उनको बुलाया गया था, तो इस बार यह आंकड़ा लगभग 18 से 20 हज़ार के बीच में हो सकता है, ठीक है। तो मैक्सिमम स्ट्रेंथ यहाँ पर फेल होने वाली है। और एवरेज यदि हम स्कोर की बात करें, मैक्सिमम जो लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्टैंड कर रहे हैं, कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, 40 से 50 के बीच में यहाँ पर लोग स्टैंड कर रहे हैं, ठीक है। इक्यावन प्रतिशत लोग हैं, आप देख सकते हैं। 50 से 55 के बीच में 8% लोग हैं, ठीक है। ऊपर आप देख सकते हैं 3% लोग हैं और 60 वाले 5% लोग यहाँ पर बता रहे हैं, ठीक है। और यदि यहाँ पर हम देखें सर्वे के कमेंट में आप जाएँ, ठीक है, तो आप देख सकते हैं 42, 48, 49, 52, 49, 58, 47, 50, 37, 50 और 55 के बीच में 47। तो राउंड अबाउट स्कोर यहीं पर हमारा घूम रहा है, ठीक है। एक और सर्वे हमने जो कि आज ही सुबह मैंने चलाया था एग्जैक्ट मार्क्स डालने के लिए, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 घंटे पहले ये चलाया गया है, जिसमें कहा गया कि आपके 80 में से कुल कितने स्कोर यहाँ पर बन रहे हैं। तो अब तक 1500 लोग यहाँ पर वोट कर चुके हैं। तो यहाँ पर भी अगर आप देखें इस पोल में भी, तो आप देख सकते हैं मैक्सिमम जो स्ट्रेंथ यहाँ पर है वो कहाँ है, 40 से 50 के बीच में है। यानी कि यदि हम safe score की बात करें, जिसमें आपका safe score है जिसके अनुसार आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो सकता है, तो बनता है 50 से 55 के बीच में यदि आपका स्कोर है और आप जनरल कैटेगरी से हैं तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो सकता है। पर शर्त यह है कि डॉक्यूमेंटेशन में आपके 6 से प्लस नंबर यहाँ पर बनने चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन प्लस हाइट के, तो आपका इजीली यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। फिर आपका स्कोर यहाँ पर 60 के आसपास पहुँच जाएगा और जिसका स्कोर यहाँ पर 60 के आसपास विद डॉक्यूमेंटेशन हाइट और रिटर्न का पहुँच जाएगा उसका सिलेक्शन यहाँ पर 100% होने वाला है, ठीक है। अभी हम यहाँ पर बात करते हैं उन लोगों की जिनका स्कोर यहाँ पर 45 के आसपास है, क्योंकि देखिए दोस्तों यदि आपका 45 का स्कोर है और यदि आप जनरल कैंडिडेट है तो आपका सिलेक्शन काफ़ी मुश्किल यहाँ पर हो जाता है, लेकिन यदि आप रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो सकता है यदि आपके 45 मार्क्स हैं। साथ ही साथ यदि हम यहाँ पर फीमेल कांस्टेबल की बात करें तो फीमेल कांस्टेबल में जो 45 का जो स्कोर है वो यहाँ पर हर कैटेगरी की लड़कियों के लिए सेफ हो सकता है। यदि आपका 40 टू 50 के बीच में है और आप जनरल कैटेगरी के हैं तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन होने के पूरे पूरे यहाँ पर चांसेस बन रहे हैं। और यदि हम बात करें कांस्टेबल ड्राइवर की, तो कांस्टेबल ड्राइवर का सिलेक्शन इस बात पे डिपेंड करता है कि कितने लोगों ने यहाँ पर क्वालिफाई किया है। जहाँ तक मेरा आइडिया है, मुझे लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ऐसे ड्राइवर के कैंडिडेट होंगे जो यहाँ पर जो मिनिमम पास मार्क्स है वो भी नहीं यहाँ पर ले पाएंगे, यानी कि डिपेंड करेगा कि कितने यहाँ पर पास हुए हैं और उसके अनुसार आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कभी-कभी तो कांस्टेबल ड्राइवर में हमने ये भी देखा है कि सीटें भी हमारी वैकेंट रह जाती हैं, ठीक है, क्योंकि बच्चे यहाँ पर पास नहीं हो पाते हैं।
ठीक है। और जो पास कैंडिडेट होते हैं, मान लो किसी ने 40 नंबर लिया जनरल का है तो 40 पे भी उसका सिलेक्शन यहाँ पर हो सकता है। तो उनके लिए यहाँ पर रिजल्ट का वेट करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। और रिजल्ट की बात करें तो विद इन वीक यहाँ पर आपका रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा, ठीक है, यानी कि संडे से पहले पहले आपका रिजल्ट यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर safe score आपको मैंने बता दिया जो फिफ्टी और फिफ्टी के बीच में है और पाँच छः नंबर जिनके डॉक्यूमेंटेशन के बनते हैं, यानी कि जो साठ को यहाँ पर क्रॉस कर रहा है उसका सिलेक्शन यहाँ पर हंड्रेड परसेंट होने वाला है। फिलहाल अभी की वीडियो में दोस्तों इतना ही, ठीक है। और कल शाम तक इस कम्युनिटी टैब में आप जरूर जाएं और जो दो पोल यहाँ पर डाले गए हैं इनको आप जरूर चेक करें, क्योंकि यहाँ पर अभी पंद्रह सौ वोट हैं, ठीक है। कल तक यहाँ पर लगभग चार हज़ार वोट क्रॉस हो जाएंगे, तो आपको ये तस्वीर और साफ यहाँ पर होती दिखेगी, ठीक है। और कुछ यूट्यूब चैनल ऐसे भी है जिन्होंने यहाँ से हमारा ये वाला पोल उठा के वीडियो यहाँ पे अपलोड कर दिया है, ठीक है। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, मेरा उनसे भी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप अच्छा काम करें, लेकिन ठीक है बच्चों को आप गलत इन्फॉर्मेशन मत दें, ये मत कहें कि ये पोल उन्होंने डाला, ठीक है। तो आप क्लियरली देख सकते हैं, अगर उन्होंने ये पोल डाला होता तो उनके ऊपर ऐसा कुछ नाम भी दिया होता, लेकिन वहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नाम नहीं है, ठीक है। तो जिसने ये डाला था आप देख सकते हैं किसने ये पोल डाला था, ठीक है, कहाँ से ये निकला है। तो फिलहाल दोस्तों मैं ज़्यादा क्रिटिसिज्म यहाँ पर उन लोगों का भी नहीं करूँगा, वो आप लोगों के लिए ये काम कर रहे हैं, ठीक है, उनका भी मैं धन्यवाद करूँगा, लेकिन थोड़ा सोच समझ के, ठीक है, अपना वीडियो डालें। तो चलिए फिलहाल अभी की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।